नमस्कार मेहूत रशलाया दोस्वागत है आपका प्राइम टीवी में रगती शील समाजवादी पार्टी के अध्यक्षिश्च अपाल यादव ने सीतापूर जेल में सपा विधायक आजम खांसे मुलाकात की दोनों के बीच करीब सवा घंटे बाचीत हुई इनके मुलाकात के क्या माईने निकल कर सामने आ रहे हैं देखे हमारी एक खास रपोर्ट समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव से नाराज चल रहे प्रगती शील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिपाल यादव ने सीधपु जेल में दो साल से बंद चल रहे सपा विधायक आजम खांसे मुलाकात कर सियासी हलचल बढ़ा दी है जहां एक और शिपाल यादव पहले से ही अखिलेश के खिलाफ अपने तेवल तल्क किये हुए हैं वहीं दूसरी और आजम खेमे से अखिलेश के खिलाफ बगावती सुर उठाने के बाद शिपाल और आजम की मुलाकात के तरे तरे के माइने निकाले जा रहे हैं अखिलेश से नाराद चल रहे शिपाल और आजम की मुलकात ने दोनों के एक साथ आने के कयास को हवा दे दी है जेल में आजम और शिपाल के बीच करिद सवा घंटे बातचीत हुई अब हम तो साथ है यह हमारे साथ हैं दरसल पिछले कुछ दिनों से शिपाल यादव और आजम खेमा दोनों ही अखिलेश यादव से नाराज चल रहा था आरम समर्थकों का कहना है कि अखिलेश यादव मुस्लिमों को सिर्फ वोट बैंक समझते हैं पिछले दो सालों की बात करें तो इस दरान अखिलेश यादव ने केवल एक बार ही आजम खान से जेल में मुलाकात की है जिससे उनकी समर्थकों में काफी नाराज़गी है वही शिपाल यादव समाजवादी पाटी में अपने भविश्य को लेकर भतीजे से नाराज़ दिखाई पर रहे है गुरुवार को मीडिया से मुखातिब होकर शिपाल ने कहा कि अगर अखिलेश समझते है कि मैं बीजेपी की संपर्ग में हूँ तो मुझे पाटी से बाहर क्यों नहीं कर देते आपको बता दे कि मुलायम सिंग यादव के दोरे में समाजवादी पाटी में आजम खान और शिपाल यादव की तूती बोलती थी दोनों की पाटी में एक खास जगे थी आजम खान को समाजवादी पार्टी में मुस्लिम चहरा माना जाता था तो शिवाल यादव को संगचन का नेता बताये जाता था लेकिन 2022 के विधान सबाचुनाव में इन दोनों ही नेताओं को कोई खास सबज्जों नहीं दी गई डेस रिपोर्च प्राइम टीवी रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजर होंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस